Hello friends, good morning and नमस्ते। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो मंगलवार की सुबह का है। सुबह के बज रहे थे सात और चाय पानी जो सुबह का होता है वो कर लिया था। उसके बाद से झाड़ू, घर का जो क्लीनिंग का काम है वो भी हो गया है। फिर क्योंकि मेड आई थी तो झाड़ू पोछा बर्तन हो चुका है और मेड के जाने के बाद से जो मेरा काम है वो स्टार्ट होता है। तो आज मैं आपके साथ अपना मॉर्निंग रूटीन शेयर करने वाली हूँ। तो कल मैंने कपड़े नहीं लगाए थे मशीन में, तो अभी मैंने सुबह सुबह मशीन में कपड़े है ना लगा दिए हैं। उधर मशीन में कपड़े धुल रहे हैं, तब तक मैं आ गई हूँ किचन में खाना बनाने के लिए। तो जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि मेरा सुबह के टाइम पे ही मैं दाल चावल सब्जी रोटी ना ज़्यादातर मैं यही बनाती हूँ। कभी कभार ही होता है कि जो ब्रेड और बाकी जो पोहा है उसका नाश्ता बनता है। तो अभी मेरे घर पे अरहर की दाल आ गई है। आपने देखा होगा लास्ट कई व्लॉग्स में मैं मलका या मसूर की दाल बना रही थी, अरहर की दाल घर में ख़त्म हो गई थी तो हस्बैंड लेके आ ही नहीं पा रहे थे। तो फाइनली कल वो लेकर आ गए थे अरहर की दाल, तो आज मैं वही बना रही हूँ। तो हम मैं क्या करती हूँ ना, सुबह खाना बना लेती हूँ तो ग्यारह या साढ़े दस हस्बैंड तो खा के अपना काम पे चले जाते हैं और मैं अपना सारा काम वगैरह निपटा के ना फिर मैं अपना खाना मतलब वही ग्यारह साढ़े ग्यारह बारह बजे तक खाती हूँ और उस, उससे पहले फ्रूट्स या ड्राई फ्रूट्स वगैरह खा लेती हूँ ताकि मेरा मतलब भूख लगती है तो वो खा लेती हूँ ताकि मैं अपना घर का काम कर सकूँ। तो मैंने दाल चढ़ा दी है। उसके बाद सब्जी मैंने आज मैं केवाच मतलब ग्वार फली बना रही हूँ। हमारे यहाँ पे इसको केवाच की सब्ज़ी बोलते हैं और इस इस सीज़न भी इस सब्ज़ी का है, अच्छी लगती है इसको। तो ना मैंने इसको अच्छे से धो दिया है और उसको मैं काट रही हूँ। वैसे तो इस इसके ना दोनों साइड वो निकालते हैं, मतलब तना टाइप का निकलता है, लेकिन ये बहुत सॉफ्ट था तो इसमें से नहीं निकल रहा था, तो मैंने इसको ऐसे ही काट दिया और इसको मैं अभी पानी में बॉईल करूँगी क्योंकि थोड़ा सा ये हार्ड होता है, तो पानी में उबाल दो ना तो फिर ये सॉफ्ट हो जाता है, सब्जी जल्दी बन जाती है। और हल्का हल्का सा जो कड़वापन आता है ना वो भी जब पानी में उबाल दो तो वो निकल जाता है। तो उधर मैंने उबलने के लिए रखा था, तब तक मैं इधर बना लूँगी रोटी हस्बैंड के लिए। अपने लिए तो मैं चावल बनाऊँगी। यहाँ पे मैंने आटा है ना गूँथ के रख दिया है और जब तक मैंने आटा गूँथा तब तक ये जो मेरा केवाच था ये भी देखिए अच्छे से उबल गया है। अब मैं इसको छान लूँगी। तो चलिए बना लेते हैं केवाच की सब्ज़ी। तो मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल डाला। इसमें मैं इस वाली सब्ज़ी में ना मैं मेथी का तड़का डाल के बनाती हूँ और मेथी के डालने के बाद एक टमाटर डाल दिया है क्योंकि हल्का सा खट्टापन आता है ना तो ये सब्ज़ी और अच्छी लगती है। उसके बाद से हल्दी, नमक और लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, मसाले में बस इतना ही डाला है, गरम मसाला नहीं डाला है मैंने इसमें। और मैंने ना दो आलू भी काट लिए थे सब्ज़ी में क्योंकि मेरे हस्बैंड को ना थोड़े से आलू रहते हैं तो उनको और अच्छे लगते हैं सब्ज़ी।
तो मैंने दो आलू भी उसमें काट लिया था। अब मैं इसको सिम अच्छे से मिक्स करके सिम आँच पे धीमे धीमे करके इसको पकाऊँगी। इसमें पानी वगैरह ऐड नहीं करूँगी, भुजिया सब्ज़ी जैसे ही बनाऊँगी। और फिर इधर जो है ना रोटी भी बना लेती हूँ, तो हस्बैंड का नाश्ता हो जाएगा तो अपना खा पी के वो अपना काम पे चले जाएँगे। अच्छा, सुबह का नाश्ता बन जाता है, हस्बैंड जब खा लेते हैं ना फिर उसकी बड़ी तसल्ली हो जाती है कि घर का जो बाकी काम है ना वो आराम से कर सकते हैं। इसीलिए मैं पहला खाना वाना बना लेती हूँ ताकि उनको काम पे जाना है तो अपना खा पी के काम पे चले जाए, नहीं भी जाना है तो भी खाना बना के रख लो, बाकी काम अपना धीरे धीरे होता ही रहता है क्योंकि वो तो अपने हाथ में है, कभी भी बाकी काम कर लो। तो देखिए सब्जी भी बन चुकी है, खाना वाना मेरा बन चुका है। और इधर आज ना मुझे करनी है अपनी फ्रिज की क्लीनिंग, डीप क्लीनिंग करनी है। मेरा फ्रिज गंदा हो गया था तो काफ़ी दिनों से मैं क्या करती थी ना, बीच बीच में ऐसे पोंछती रहती थी तो गंदा नहीं होता था। लेकिन कभी होता है ना कि पोंछते पोंछते एक, एक टाइम ऐसा आ जाता है कि पोंछने से काम नहीं चलता है, उसको ना अच्छे से सफाई करनी पड़ती है। तो मैंने फ्रिज के अंदर, पहले तो मैंने फ्रिज बंद कर दिया, उसके बाद से जो भी सामान था फ्रिज के अंदर, खाना वाना या दूध वगैरह जो भी रखा था सब मैंने बाहर निकाला। और उसके बाद से जो इसका ट्रे लगी थी शीशे की वो भी सब मैंने बाहर निकाल दी। अब मैं ना विम बार सोप से और स्क्रब में लगा के उसको ना फ्रिज को अच्छे से क्लीन स्क्रब कर रही हूँ ताकि जो भी दाग धब्बे जो भी है ना गंदगी है वो सब अच्छे से क्लीन हो जाए। उसके बाद उसके किया, फिर मैंने साफ़ कपड़े सब मैं इसको दो से तीन बार ना कम से कम फ्रिज को पोंछ दूँगी। जो मेरा माइक्रोफाइबर क्लॉथ है ना उसी से दो से तीन बार करके पोंछ दूँगी तो वो एकदम साफ़ हो जाता है, एकदम चमक जाता है। जो भी दाग धब्बे होते हैं ना वो एकदम क्लीन हो जाते हैं और फ्रिज से ना स्मेल भी नहीं आती है, सारी स्मेल भी चली जाती है जब साफ़ होता है तो। नहीं तो क्या होता है ना, सामान रखे रखे ना फ्रिज में एक अजीब सी ना स्मेल आने लगती है अगर बहुत दिन तक फ्रिज ना साफ़ करो तो। मेरे फ्रिज से खैर उतनी स्मेल नहीं आती है क्योंकि मैं बीच बीच में साफ़ करती रहती हूँ। तो मैं इधर का जो जहाँ पे पानी की बॉटल्स वगैरह रखी है ना उधर मैंने खाली करके नहीं साफ़ किया क्योंकि उधर ना ऑलमोस्ट साफ़ ही था, बस मैं हल्का हल्का कपड़ा मार दिया तो वो साफ़ हो गया। और उसके बाद से ये जो शीशा वाला है ना इसको बड़ा संभाल के धोना पड़ता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा भारी है और मतलब हल्का सा भी कहीं गिरा या कुछ कहीं पर टकरा गया ना तो ये टूट जाएगा, इसीलिए बहुत संभाल के और धीरे धीरे करके इसको धोना पड़ता है। तो मैंने फ्रिज का जो दो ट्रे लगती है ना उसको मैंने धो दी है और ये ना जो वेजिटेबल बॉक्स के ऊपर का हिस्सा है उसको भी मैंने क्लीन कर दिया है। और जो मेरा वेजिटेबल बॉक्स है देखिए उतना गंदा नहीं था, हल्का ही से गंदा था क्योंकि मैंने ना इसके अंदर ना मैट बिछा रखी थी तो जो भी गंदगी होती ना वो मैट के ऊपर थी।
तो आज जब मेरे फ्रिज में दो मैट बिछा के रखती हूँ मैं तो इन दोनों मैट को भी मैं आज धो दूँगी, क्योंकि इसमें भी ना सब्ज़ी वगैरह को सामान वगैरह का दाग वगैरह लग जाता है। तो इसको भी मैंने ना आज अच्छे से क्लीन कर दिया। आज मैंने पहले से ही सोच रखा था कि अपनी फ्रिज को ना आज मैं चमका दूँगी, तो इसीलिए फटाफट फटाफट सारे काम निपटा के फ्रिज की क्लीनिंग में लग गई। और ये मेरा वेजिटेबल बॉक्स अब इसको भी धो देती हूँ। और यहाँ पे इतनी कम जगह थी ना, सामान यहाँ पे चारों तरफ बिखरा हुआ था, धोने में बड़ा मुझे ना दिक्कत हो रही थी क्योंकि सिंक में बर्तन थे और साइड में भी बर्तन वगैरह सब रखे हुए हैं, तो थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी धोने में। लेकिन तो आराम आराम से धीरे धीरे करके मैंने सब धो दिया। वेजिटेबल बॉक्स तो कितना बड़ा था और देखिए यहाँ पे ये सामान मेरा गिरने वाला था जो शीशे का सब रखा हुआ था, तो मैंने उसको उठा के ना उधर डाइनिंग टेबल के पास रख दिया है ताकि यहाँ पे सामान ना गिरे। अब मैंने सबको धो दिया है और उसके बाद से अब मैं इसको ना दूसरे माइक्रोफाइबर क्लॉथ से जो कि मैंने साफ़ साफ़ रखा हुआ है तो उससे मैं इसको एकदम पोंछ दूँगी। तो ये जैसे मैंने इसको पोंछा ना, ये बिल्कुल शीशे की तरह चमक गया, शीशा ही था वैसे तो, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो गया, बिल्कुल चमक गया है। तो जो फ्री फ्रिज ना साफ़ सुथरा रहती है ना, चमकती रहती है, जब फ्रिज खोलो ना तो बड़ा अच्छा सा लगता है, क्योंकि हम लोग जो किचन में खाना बनाते हैं तो अक्सर ज़्यादातर सामान फ्रिज में ही रखा रहता है, तो बार बार फ्रिज खोलना पड़ता है। और फ्रिज साफ़ रहता है ना तो उसको देख के मन भी खुश हो जाता है, कितना अच्छा सा लगता है ना। आज मैंने फ्रिज साफ़ किया ना, मुझे इतना अच्छा लग रहा है कि मैं क्या बताऊँ, बहुत खुशी हो रही है कि चलो आज मैंने ना इतना बड़ा काम कर दिया। तो उसके बाद से मैंने मैट बिछा दिया और जो सामान मैंने बाहर निकाले थे वो सब मैंने अंदर रख दिया है। अंदर की सफाई तो मेरी हो गई है, अब मैं बाहर वाली जो सफाई है ना वो पोंछ दूंगी। तो बाहर मैं साबुन से नहीं साफ़ कर रही हूँ, बस कपड़े से ही, हल्का कपड़े से ना अच्छे से बिल्कुल रगड़ रगड़ के साफ़ कर दिया था। तो फ्रिज ना बाहर से भी एकदम चमक गया था, क्योंकि हैंडल्स वगैरह हम कभी हमारे हाथ में आटा लगा रहता है, कभी कुछ लगा रहता है, तो वो दाग ना हैंडल्स पे, फ्रिज के हैंडल्स पे भी लग जाता है, क्योंकि हम बार बार तो हाथ धो नहीं सकते। तो फिर हैंडल वगैरह गंदी हो गई थी तो उसको भी मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया। और ये फ्रूट्स सेब और केला कल हस्बैंड शाम को लेकर आए थे, तो ये पन्नी में बंधा हुआ ना ऐसे ही रखा था, तो मैंने इसको भी धो दिया है। अभी मैं डाइनिंग टेबल साफ़ कर लूँ, फिर डाइनिंग टेबल पे इसको लगाऊंगी। और मेरा डाइनिंग टेबल की हालत देखो, बिल्कुल भरा हुआ है, खाली है ही नहीं कहीं भी, सब सामान यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ लगा है। तो अभी मुझे पाँच से छः मिनट लगा इस डाइनिंग टेबल को क्लीन करने में। डाइनिंग टेबल ऐसी जगह ना कुछ भी लाओ यहीं पे रख दो, क्योंकि सामने ही रहता है ना, तो यहीं पे ला के मैं मैं भी रख देती हूँ, मेरे हस्बैंड भी रख देते हैं। फिर मैं अगले दिन सुबह के टाइम पे फिर वो मैं क्लीन करती हूँ। तो ये तो डेली का ही ना रूटीन हो गया है। तो मैंने ना कॉलिन से स्प्रे कर दिया और उसके बाद से अपने उसी कपड़े से पूरा साफ़ कर दिया, तो शीशा बिल्कुल चमक गया है। और बस उसी कपड़े से बाकी जगह की भी डस्टिंग कर दूँगी। अच्छा, आजकल डस्ट वगैरह उतना नहीं हो रहा है क्योंकि बारिश का मौसम है ना, तो उतनी डस्ट नहीं हो, हल्का हल्का ही कपड़ा मार देती हूँ तो साफ़ हो जाता है।
और सुबह के टाइम तो खाना ब, खाना बस मतलब नाश्ता बना लो, उसके बाद तो लगता है कि काम काम ख़त्म ही नहीं हो रहा, काम करते रहो करते रहो, एक के बाद एक एक के बाद एक, कोई ना कोई काम लगा ही रहता है। सबसे ज़्यादा काम ना सुबह के टाइम पे ही होता है, उसके बाद तो काम हल्के हो जाते हैं, लेकिन मॉर्निंग का जो दो या तीन घंटे का टाइम रहता है ना, वो बहुत ज़्यादा हेक्टिक होता है। खाना से लेके नाश्ता, साफ़ सफाई, कपड़े लत्ते, सारे काम उसी टाइम पे होते हैं। तो मेरे कपड़े भी धुल गए थे मशीन से, तो मैंने फटाफट कपड़ों को भी फैला दिया और यहाँ का फ़ैन मैं कर दूँगी ऑन।
तो अभी मुझे ये वाला मिरर क्लीन करना है। देखो कितना गंदा हो गया है। बहुत दिनों से सोच रही थी, लेकिन भूल जा रही थी बार बार। यहाँ पे ये सब गंदा हो गया है, तो अब इसकी बारी है, इस मिरर को साफ़ कर देते हैं।
तो मेरे घर के जो मिरर्स है ना, मैं उसको वेट वाइप से क्लीन करती हूँ, उससे ना स्क्रैच भी नहीं आता, बहुत अच्छे से ना क्लीन हो जाता है। तो पहले वेट वाइप लिया, उसके बाद से ना मैंने पूरे मिरर की गंदगी जो भी थी ना वो सब निकाल दिया, क्योंकि हल्का हल्का गीला भी हो जाता है ना, तो जो भी गंदगी होती है वो सब साफ़ हो जाता है। वेट वाइप से साफ़ करने के बाद से मैं यहाँ पर टिश्यू पेपर लाई हूँ, टिश्यू पेपर से बिल्कुल रगड़ रगड़ के ना शीशे को मैंने एकदम चमका दिया है।
अब देखिए शीशा एकदम चमक गया, neatandclean, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो गया। ऐसा लग रहा है बेड और इधर कुछ है ही नहीं, बिल्कुल क्लीन लग रहा है। ऐसा लग ही नहीं रहा कि शीशा इतना ज़्यादा साफ हो गया।
तो आज फाइनली मिरर मैंने साफ़ कर दिया। बहुत दिनों से मैं सोच रही थी, लेकिन पता क्या होता है, जब मैं नहा के आती थी ना, फिर मैं मिरर देखती थी, फिर मुझे था यार यार आज भी छूट गया, आज भी छूट गया। आज मुझे सुबह हस्बैंड ने ही बोल दिया आज मिरर साफ़ कर देना। क्या बोल रहे थे घर का इतनी सफाई करती हो और मिरर नहीं साफ़ कर रही हो। तो मैंने उनको बोला कि मेरे दिमाग में तो रोज़ रहता था, लेकिन जैसे होता ना एक काम करने जाओ तो वहाँ पे कोई दूसरा काम दिख जाता है, तो फिर वो पहला काम छूट जाता है, ऐसे ही होता है। तो इसी वजह इस वजह से ना साफ़ नहीं कर पा रही थी, बट आज मैंने कर दिया। और ये Bedsheet को भी मैंने झाड़ दिया है। Bedsheet झाड़ने के बाद से ना ब्रश से ना पूरा बेड को भी वो साफ़ कर दूँगी, क्योंकि जो भी डस्ट वगैरह इस बेड पे जम जाती है तो इसी ब्रश से मैं क्लीन कर देती हूँ। तो जो मेरा बेड है ना वो भी साफ़ हो जाता है, क्योंकि क्लॉथ वाला मतलब कपड़े वाला बेड है, कपड़ा लगा हुआ है। और उसके बाद से ना यहाँ पे मैंने ना ये जो मेरा साइड टेबल है इसके पीछे मैंने देखा कि गंदगी हो रखी थी। वैसे तो सुबह झाड़ू पोछा लग चुका था, लेकिन मेड ने लगाया था, तो मेड थोड़ी सब हटा के झाड़ू पोछा लगाएंगी। तो फिर मैंने सोचा चलो आज मैं इस कमरे को क्लीन कर देती हूँ। तो उसको मैंने हटा के साफ़ किया। उसके बाद बेड के नीचे मैंने झाँका तो नी, नीचे भी काफ़ी गंदगी थी, तो वहाँ भी मैंने ना झाड़ू लगा दिया है। अच्छा, हफ्ते में ना कम से कम मैं दो बार मैं खुद ही अपने घर में झाड़ू लगा लेती हूँ। मेड काम करके चली जाती है ना उसके बाद से, क्योंकि हर इतनी सफाई नहीं होती क्योंकि बेड के नीचे ना काफ़ी कूड़ा चला जाता है, क्योंकि झाड़ू पंखा वगैरह चलता है ना तो डस्ट नीचे चला जाता है और वो धीरे धीरे करके जमा होने लगता है। तो बीच बीच में मैं साफ़ करती रहती हूँ, फिर भी आप अभी दिखाऊँगी आपको कि कितना सारा जो कूड़ा है ना एक कमरे से निकला है, जबकि सुबह झाड़ू पोछा इसमें लग चुका है। ये देखिए, ये सारा बेड के नीचे से और जो साइड टेबल था ना उसके नीचे से इतना सारा डस्ट है निकला है मेरे। तो फाइनली चलो अब मेरा ये बेडरूम भी साफ़ हो गया, मुझे तसल्ली मिल गई है। तो इतना सारा काम करने के बाद से अब मैं आ गई हूँ नहा के। ये सब करने का नहाने में मुझे काफ़ी टाइम लग गया। अब मैं आराम से नहा लिया है, हेयर वॉश भी कर लिया है, मेरा घर क्लीन हो गया है। अब मुझे एकदम तसल्ली मिल गई है। अब मैं आराम से अपना बैठ के चाय पीऊँगी, खाना वगैरह है वो खाऊँगी। तो फ्रेंड्स ये था मेरा आज मॉर्निंग का क्लीनिंग का व्लॉग, फ्रिज क्लीनिंग का व्लॉग। I hope आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye, take care.